तो अभी हमारे फ़ोन की जो फॉन्ट है ना वो चेंज हो चुकी है। हेलो एवरीवन, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका ऐसे redmi 12 फ़ोन तो आप कैसे अपने फ़ोन में जो font style होती है या फिर फॉन्ट होता है उसे चेंज कर सकते हो, जिससे कि आपके फ़ोन में जो जो भी सारी टेक्स्ट दिखाई देती है ना, ये देखो अब ये जो टेक्स्ट है ये सारे के सारी जो फॉन्ट है उसे आप चेंज कर सको। तो चलिए आज के इस कमाल के video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अभी अगर आपको आपके redmi 12 मोबाइल में जो फॉन्ट है उसे चेंज करना होगा तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, देखो सबसे पहले तो आपको आपके मोबाइल में जो आपका सेटिंग्स का ऐप आता है ना उसे ओपन कर देना है। अब जैसे आप आपके मोबाइल की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अब आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। ये आप देख सकते हो बहुत सारी जो हमारी सेटिंग्स है वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी आपको यहाँ पर जो है ना सबसे पहले तो आपके मोबाइल में जो है नेट को कनेक्ट कर देना होगा। तो यहाँ पर देखो अभी मैं यहाँ पर से अपने वाईफाई से नेट को कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखो अभी नेट कनेक्ट हो चुका है I think. अब नेट कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, देखो अभी आपको आपकी सेटिंग्स पे से एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा डिस्प्ले। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो डिस्प्ले वाला ऑप्शन है ना इसे ढूंढ करके ओपन कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हो डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे तो अभी आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देता है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा dark mode, light mode, brightness level और बहुत सारे ऑप्शंस। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है एंड स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नेम होगा फॉन्ट का। तो आपको क्या करना है, जो फॉन्ट का ऑप्शन होगा ना आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे फॉन्ट वाले ऑप्शन पे तो आप देख सकते हो कि जो भी अवेलेबल फॉन्ट्स होगी वो आपको दिखाई देगी। सबसे पहले तो ये देखो, ये जो सारी फॉन्ट्स है, देखो सभी के सभी फॉन्ट्स फ्री है ऑलमोस्ट। तो अब आपको क्या करना है, देखो जो भी फॉन्ट आपको पसंद आए आपको सिंपली उसे डाउनलोड कर देना है। डाउनलोड करने के लिए नेट चाहिए, इसीलिए मैंने बोला था नेट चाहिए। अब आपको क्या करना है, देखो ये बहुत सारी फॉन्ट्स है यहाँ पर आप देख सकते हो, इनमें से आपको जो भी पसंद है आप उस पर क्लिक कर सकते हो। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि कुछ इस तरीके की फॉन्ट हो जाएगी जब आप फॉन्ट को चेंज करोगे। तो अगर आपको लगानी होगी तो आप लगा सकते हो। तो अभी फिलहाल के लिए हम बैक कर देते हैं और अभी जो भी फॉन्ट डाउनलोडेड होगी ना वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। देखो अभी हमने जो फॉन्ट डाउनलोड कर दी थी वो आपको यहाँ पर माई फॉन्ट्स में दिखाई देगी। तो आपको क्या करना है, ये जो माई फॉन्ट्स है इस पर क्लिक करना है और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारे फ़ोन की जो फॉन्ट थी वो ये वाली थी और ये जो फॉन्ट है इसे मैंने डाउनलोड किया है। तो अब अगर आपको इस वाले फॉन्ट को अप्लाई करना होगा तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपके पूरे फ़ोन में ये वाली जो फॉन्ट है वो आ जाएगी। अगर आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.